हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rima, welcome to my channel. आज मैं देखिए school skirt बनाना बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने देख सकते हैं ये मैंने ब्लैक कलर का फैब्रिक लिया है और इसमें लगाने के लिए ये मैंने हुक और आई बटन लिया है। देख सकते हैं साइड में जो हुक लगता है ये मैंने लिया है। और ये जो मैं बना रही हूँ यहाँ इसका measurement है। यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो लंबाई है वो है बीस इंच और कमर है छब्बीस इंच। तो बिल्कुल इसी measurement पे मैं कटिंग karungi, बट आप इस video को अंत तक देखिएगा क्योंकि सारी measurement की कटिंग बिल्कुल इसी तरीके से आप कर सकते हैं। तो ये कितना फैब्रिक है देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए जो टोटल फैब्रिक है इसकी जो लंबाई है मैंने यहाँ पे लिया है एक मीटर से ये थोड़ा सा ज़्यादा है। देखिए मैं आपको यहाँ पे नाप के दिखा देती हूँ। देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक ही है फोर्टी सेवन इंच, यानी कि टोटल कपड़े की लंबाई सैंतालीस इंच है। तो देख सकते हैं अगर लंबाई के हिसाब से देखा जाए तो ये लंबाई इतना हुआ, तो लंबाई से लगभग मैंने ये आठ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लिया है। तो देख सकते हैं ये कपड़ा आप कैसे ले सकते हैं अलग-अलग साइज़ के लिए, ये भी मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा बता देती हूँ। तो बिल्कुल इस प्रकार आप निकाल सकते हैं कि किस साइज़ के लिए कितना कपड़ा लगेगा। तो ये आप कमर के हिसाब से निकाल सकते हैं, यानी कि जितना आपका कमर है उसमें थ्री से गुना कर दीजिएगा। देख सकते हैं कमर में थ्री से गुना करेंगे और उसके बाद हम दो से उसमें भाग दे देंगे और जितना आएगा बिल्कुल उतना ही इंच हमें कपड़ा लगेगा। तो यहाँ पे देखिए जैसे छब्बीस इंच कमर है तो छब्बीस को तीन से गुना karungi और उसमें मैं दो से भाग दे दूँगी। तो कमर को थ्री से गुना करेंगे तो देख सकते हैं ये आएगा यहाँ पे सेवेंटी एट इंच और उसमें हम टू से डिवाइड करेंगे तो इस प्रकार ये थर्टी नाइन इंच आ जाएगा। देख सकते हैं इतना इंच हमें कपड़ा लगेगा। तो इस हिसाब से आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, यानी कि मैंने फोर्टी सेवन इंच लिया है और ये देख सकते हैं ये थर्टी नाइन इंच आया। तो बिल्कुल इस प्रकार देख सकते हैं थर्टी नाइन इंच से ये मैंने लगभग सात इंच कपड़ा, सात आठ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। ऐसा नहीं है कि आप सेम आपको इतना ही लेना है, इससे आप ज़्यादा भी ले सकते हैं और इससे आप कम भी ले सकते हैं। तो देखिए इससे अगर आप ज़्यादा लेते हैं तो थोड़ा अधिक फ्रील आएगा घेरे में, और इससे आप अगर कम लेते हैं तो थोड़ा कम आएगा, यानी कि आप इससे कम भी ले सकते हैं और इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। ये मैंने सिर्फ एक आइडिया के लिए आपको बता दिया है कि इस हिसाब से निकाल के आप मार्केट से कपड़ा मंगवा सकते हैं। तो अब देखिए इसकी जो टोटल लंबाई है ये तो सैंतालीस इंच हो गया और इसकी जो चौड़ाई है ऐसे देखिए इसकी विड्थ ऐसे नाप लेंगे तो यहाँ से यहाँ तक ही है मेरा देखिए लगभग उनतीस इंच है, यानी कि उनतीस इंच को हम जब डबल करेंगे ऐसे तो इस प्रकार ये आएगा देखिए उनसठ इंच, लगभग उनसठ इंच आएगा, यानी कि लगभग डेढ़ मीटर से थोड़ा सा कम है। तो देखिए पैंट और जो skirt का कपड़ा होता है इसकी विड्थ थोड़ा अधिक होता है। तो देखिए मैंने विड्थ के साइड से ही यानी कि चौड़ाई के साइड से ही मैंने कपड़े को टू फोल्ड कर लिया है, यानी कि बिल्कुल इस प्रकार हम कपड़े को टू फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे हम लंबाई का निशान लगाएंगे, यानी कि आपके skirt की लंबाई जितना हो उतना आपको यहाँ पे लगा लेना है। तो मुझे देखिए skirt की लंबाई रखना है बीस इंच, तो मैं यहाँ पे बीस इंच पे निशान लगाऊंगी।
जितना आपकी टोटल लंबाई हो उतना पे ही ऐसे निशान लगा लीजिएगा पूरे में। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने लंबाई में से बेल्ट के लिए कपड़ा कम नहीं किया है, मुझे बेल्ट रखना है दो इंच चौड़ाई की। तो यानी कि देखिए टोटल लंबाई है बीस इंच, इसमें से दो इंच हम बेल्ट के लिए कम कर देंगे तो ये आएगा अठारह इंच। तो यहाँ पे देखिए पहले हम डेढ़ इंच ले लेंगे फोल्ड करने के लिए, डेढ़ या दो इंच, और उसके बाद यहाँ से हम ले लेंगे अठारह इंच टोटल लंबाई और फिर आधा इंच सिलाई के लिए, यानी कि टोटल इस प्रकार ये बीस इंच ही हो गया। इसीलिए मैंने यहाँ पे बीस इंच पे ये निशान लगाया है। अब देखिए इसको मैं यहाँ पे एक फोल्ड और कर देती हूँ ताकि इसकी कटिंग करने में आसानी हो, ज़्यादा लंबा कटिंग नहीं करना पड़ेगा। तो इस प्रकार एक टोटल कपड़े को मैंने चार फोल्ड कर दिया है। अब देखिए जो मैंने लंबाई का यहाँ पे निशान लगाया है बीस इंच पे, बिल्कुल इतना पे ही ऐसे कटिंग कर लूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये घेरे के लिए हमने कपड़ा कट कर लिया है। तो ये जो कपड़ा है इस प्रकार ये डबल में है। तो देखिए इसकी जो टोटल ऐसे चौड़ाई है तो यहाँ से यहाँ तक ऐसे ये सैंतालीस इंच है, यानी कि हाफ ही सैंतालीस इंच है। जब हम इसको डबल करेंगे तो ये इसकी जो टोटल लंबाई हो जाएगा ये लगभग चौरानवे इंच हो जाएगा, यानी कि लगभग इसका जो घेर है लगभग ढाई मीटर का घेर तैयार होगा। तो काफ़ी है ढाई मीटर का घेर। अगर आपको इससे भी ज़्यादा घेर चाहिए तो आप इसको देखिए लंबाई के साइड से टू फोल्ड करते हुए कटिंग कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे चौड़ाई के साइड से टू फोल्ड करते हुए ये घेरे की कटिंग किया है, बिल्कुल उसी प्रकार आप लंबाई के साइड से टू फोल्ड करते हुए ऐसे घेरे की कटिंग कर सकते हैं। तो इसका जो घेर है इससे भी ज़्यादा आएगा। अब हम यहाँ पे देखिए बेल्ट की कटिंग कर लेंगे। तो देखिए बेल्ट की चौड़ाई हमें यहाँ पे दो इंच रखना है, तो हम यहाँ पे ऐसे पाँच इंच पे कटिंग करेंगे, यानी कि आधा आधा इंच लगभग दोनों साइड में ऐसे सिलाई में जाएगा। तो यहाँ पे ऐसे हम फाइव इंच पे कटिंग कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं मैंने बेल्ट के लिए कपड़ा कट कर लिया है। अब देखिए हम कमर यहाँ पे नाप लेंगे, यानी कि कमर हमें रखना है छब्बीस इंच का। तो पहले ये आधा इंच सिलाई में जाएगा और उसके बाद हम यहाँ पे छब्बीस इंच पे निशान लगाएंगे और फिर से यहाँ पे दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे और आधा इंच सिलाई के लिए, यानी कि ढाई इंच इस साइड से भी एक्स्ट्रा ले लेंगे, यानी कि जो टोटल बेल्ट है कमर से लगभग थ्री इंच एक्स्ट्रा लेते हुए ऐसे कटिंग कर लेंगे। देख सकते हैं कटिंग कर लिया है मैंने। अब देखिए ऐसे डबल करेंगे और इसको इस प्रकार फोल्ड करेंगे, यानी कि कमर के हिसाब से मैंने इस प्रकार फोल्ड कर लिया है। तो कमर है छब्बीस इंच, तो देखिए छब्बीस इंच का हाफ ये तेरह इंच मैंने यहाँ पे लिया है और एक साइड में मैंने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है और एक साइड में मैंने ढाई इंच एक्स्ट्रा लिया है। अब देखिए ये जो मैंने दो फोल्ड किया है तो इसको एक और फोल्ड कर लूँगी तो ये चार फोल्ड हो गया और फिर से इसको इस प्रकार एक और फोल्ड करेंगे।
और यहाँ पे ऐसे कट लगा लेंगे, जहाँ पे ये आ रहा है फोल्ड करने के बाद उस प्रकार ये कट लगा लेंगे। और यहीं पे देखिए ये कट के पास ही हम लूप्स अटैच करेंगे बेल्ट लगाने के लिए Scott में। तो इस प्रकार हम यहाँ पे फोर लूप्स अटैच करेंगे। अब देखिए ये जो कपड़ा है इसमें से हम लूप्स के लिए पट्टी कट करेंगे। तो इसकी जो चौड़ाई है लगभग हम यहाँ पे डेढ़ इंच रखेंगे ऐसे, और डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी ऐसे हम कट कर लेंगे। देख सकते हैं इसको बिल्कुल इस प्रकार ऐसे फोल्ड करते हुए हम लूप्स वाली पट्टी तैयार कर लेंगे। तो फ़िलहाल मैं इसको अभी अलग रख देती हूँ। और ये जो हमने Scott के लिए कपड़ा कट किया है इसमें देखिए pocket लगाना है, तो पहले मैं pocket के लिए यहाँ पे निशान लगा लेती हूँ। तो किसी भी एक साइड में आप यहाँ पे निशान लगा सकते हैं। तो देखिए पहले हम ऐसे डेढ़ इंच नीचे निशान लगाएंगे और उसके बाद यहाँ पे आपको pocket जितना खुला रखना है उतना पे निशान लगाना है। तो मैंने यहाँ पे फाइव इंच पे निशान लगाया है। अगर छोटा साइज हो तो आप साढ़े चार इंच भी ले सकते हैं चार पाँच साल के बच्चे के लिए। अब देखिए हम pocket की कटिंग इस कपड़े से ऐसे कर लेंगे। तो बिल्कुल देखिए इस साइड से भी ऐसे फोल्ड करते हुए आप कटिंग कर सकते हैं या फिर ऐसे लंबाई के साइड से भी फोल्ड कर सकते हैं। तो मैंने देखिए कपड़े को लंबाई के साइड से ही फोल्ड किया है। बिल्कुल इस प्रकार ऐसे फोल्ड करते हुए देखिए पहले हम ऊपर से ऐसे डेढ़ इंच नीचे निशान लगाएंगे और उसके बाद जैसे pocket फाइव इंच खुला रखना है तो फाइव इंच पे मैंने यहाँ पे निशान लगाया। और थैले के लिए देखिए मैंने फाइव इंच पे निशान लगाया है और आधा इंच यहाँ पे मैंने सिलाई के लिए लिया है। अब देखिए दोनों निशान को ऐसे सीधा कर लूँगी। तो सीधा कर लिया है मैंने। अब देखिए यहाँ पे ऐसे कट लगा लेती हूँ ताकि ये निशान दोनों तरफ बन जाए। और इसकी जो चौड़ाई है ये सिक्स इंच लिया है मैंने। अगर छोटा साइज है इससे तो आप साढ़े पाँच इंच भी रख सकते हैं और इससे बड़ा साइज है तो साढ़े छः या फिर सात इंच भी आप रख सकते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पे ऐसे कॉर्नर से ऐसे गोलाई दे देंगे और उसके बाद यहाँ पे आने के बाद बिल्कुल इस प्रकार तिरछा शेप में हम कटिंग करेंगे। यानी कि यहाँ से देखा जाए तो लगभग ये मैंने टू इंच लिया है। देख सकते हैं बिल्कुल इसी निशान पे ऐसे कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये pocket की कटिंग हो गया। अब देखिए pocket को हम इसमें ज्वाइंट करेंगे। तो पहले देखिए इसको ज्वाइंट लगा के एक साथ कर लेती हूँ। ये दोनों कपड़ा अलग अलग है। तो बिल्कुल इस प्रकार देखिए घेरे वाले कपड़े को रखेंगे, यानी कि जो सीधे साइड है उसको ऐसे अंदर के साइड में रखते हुए दोनों के ऊपर ऐसे सिलाई लगा लेंगे। तो मैंने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है, ये देख सकते हैं। और यहाँ पे मैंने एक डबल सिलाई किया है इसके ऊपर से भी। तो इस प्रकार ये दोनों पार्ट एक साथ ज्वाइंट हो गया है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं इस साइड में ये फोल्डेड साइड हो गया और इस साइड में ये ओपन साइड हो गया। अब मैं यहाँ पे देखिए ओपन साइड में ही pocket लगाऊंगी।
अगर आपको ये फोल्डेड साइड में pocket लगाना है तो इस पर मैंने पहले ही video बना दिया है, वो video आप देख सकते हैं, उसकी लिंक आपको इस video के एंड में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोनों साइड में pocket लगता है, यानी कि फोल्डेड साइड में भी लगता है और यहाँ पे ओपन साइड में भी pocket लगता है। तो आज हम देखिए ये ओपन साइड में pocket लगाना सीखेंगे। तो पहले देखिए हम ऐसे डेढ़ इंच पे निशान लगा देंगे और उसके बाद जितना ये pocket खुला रखना है, जैसे फाइव इंच मुझे यहाँ पे pocket खुला रखना है तो फाइव इंच पे निशान लगा लूँगी। और उसके बाद जो हमने pocket cuttting किया है देखिए यहीं पे रखते हुए ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ पे आपको देख लेना है जो सीधा साइड है उसी तरफ आपको ऐसे pocket के एक पार्ट को रखना है और बिल्कुल इसी प्रकार रखते हुए देखिए हम सिलाई करेंगे। तो अगर आप राइट साइड से pocket यूज करते हैं तो बिल्कुल इस प्रकार ऊपर की तरफ रखते हुए लगाइएगा। अगर आप लेफ़्ट साइड से pocket यूज करते हैं तो आप नीचे की तरफ देखिए यहाँ पे ऐसे रखते हुए लगा लीजिएगा pocket. तो मुझे देखिए ऐसे राइट साइड में ही pocket लगाना है, तो मैं यहाँ पे देखिए ये ऊपर की तरफ ही रखूँगी pocket वाले पार्ट को ऐसे, और बिल्कुल इसी प्रकार ऐसे रखते हुए देखिए यहाँ तक ऐसे सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक के बीच की जो दूरी है देख सकते हैं ये मैंने पौने इंच लिया है। तो बिल्कुल ये जो मैंने निशान लगाया है देखिए यहीं पे ऐसे सिलाई कर लेती हूँ बिल्कुल निशान के ऊपर। देख सकते हैं ऐसे सिलाई करने के बाद हम यहाँ पे ऐसे कॉर्नर के पास तक कट कर लेंगे, यानी कि जहाँ तक ये सिलाई है बिल्कुल इस प्रकार सिलाई के पास तक कट कर देना है। और उसके बाद देखिए pocket वाले पार्ट को इस प्रकार अंदर के साइड में फोल्ड कर लेंगे। देख सकते हैं बिल्कुल इस प्रकार ऐसे फोल्ड करते हुए pocket के ऊपर हम ऐसे किनारे किनारे सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने pocket के ऊपर सिलाई कर लिया है। अब देखिए इसको इस प्रकार उल्टे साइड की तरफ पलट लेंगे और pocket का दूसरा पार्ट लेंगे और बिल्कुल इस प्रकार इसके ऊपर ऐसे pocket आएगा, देख सकते हैं। और ऐसे ही हमें pocket को ज्वाइंट करना है। तो देखिए ये जो सिलाई है अंदर के साइड में आए उसके लिए हम क्या करेंगे, ऐसे पलट लेंगे और यहाँ पे देखिए ऐसे pocket के नीचे की तरफ से दूसरे पार्ट को रखते हुए देखिए यहाँ पे ऐसे ज्वाइंट करेंगे। तो बिल्कुल इसी प्रकार ऐसे रखते हुए आपको यहाँ से यहाँ तक ऐसे सिलाई कर लेना है। तो यहाँ तक ये मैंने सिलाई कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे ऐसे कट लगा लेंगे सिलाई के पास तक और उसके बाद ऐसे हम pocket को सीधा कर लेंगे। तो देख सकते हैं ऐसे सीधा करने के बाद इसके ऊपर ऊपर एक और सिलाई कर देंगे ताकि ये अच्छे से बैठ जाए।
तो ये देख सकते हैं हमने pocket यहाँ पे ज्वाइंट कर लिया है। तो ये है उल्टा साइड, देखिए pocket का ये उल्टा साइड हो गया, यानी कि उल्टे साइड की तरफ pocket रहेगा और ये है सीधा साइड। तो देखिए सीधे साइड की तरफ से इस पर एक और सिलाई ऐसे कर लेंगे, यानी कि यहाँ से यहाँ तक ऐसे सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये pocket हमारा यहाँ पे ज्वाइंट हो गया है। अब देखिए यहाँ ऊपर की तरफ घेरे में फ्रिल तैयार करना है, तो उसके लिए आप अंदाज से भी बना सकते हैं या फिर जैसे ये टोटल लंबाई जितनी है, जैसे हमने नापा था ऐसे इसकी टोटल लंबाई, तो ये सैंतालीस इंच आया था हाफ। आप फिर से इसे नाप के देख सकते हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक ये सिलाई करने के बाद देखिए ये आया साढ़े छियालीस इंच। तो साढ़े छियालीस इंच का जब हम डबल करेंगे तो ये आएगा तिरानवे इंच और इसका जो कमर है वो है छब्बीस इंच। तो क्या करेंगे हम, देखिए यहाँ पे तिरानवे में से छब्बीस इंच माइनस करेंगे पहले, तो ये आएगा सड़सठ इंच, देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, अगर देखिए आपको एक एक इंच की दूरी पे प्लेट बनाना हो तो छब्बीस से ये सड़सठ को डिवाइड कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए हम छब्बीस को सड़सठ से डिवाइड करेंगे तो इस प्रकार ये आएगा देखिए टू पॉइंट फाइव इंच। तो देखिए ये जो टू पॉइंट फाइव इंच आया, इतना आपको प्लेट के लिए कपड़ा यूज करना है, यानी कि अंदर के साइड में फोल्ड करने के लिए। और प्लेट की जो बीच की दूरी होगी वो एक एक इंच की होगी। तो अगर आपको एक एक इंच की दूरी पे प्लेट बनाना हो तो बिल्कुल इतना, इतना कपड़ा पकड़ते हुए आप बना सकते हैं। तो ये थोड़ा सा बड़ा साइज है तो मैं ये सवा एक एक इंच की दूरी पे प्लेट बनाऊंगी। तो जो प्लेट के लिए कपड़ा हमने यहाँ पे निकाला है उसकी भी जो चौड़ाई है थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम पहला जो निशान है इसे दो इंच पे लगभग लगाएंगे और उसके बाद जैसे हमने निकाला था डिवाइड करने के बाद तो ये आया था ढाई इंच। तो देखिए अगर आपको एक एक इंच की दूरी पे प्लेट बनाना हो तो आप ये निशान यहाँ पे ढाई इंच पे लगा सकते हैं। मुझे देखिए सवा एक इंच पे प्लेट बनाना है, यानी कि क्वार्टर इंच में एक्स्ट्रा रखते हुए प्लेट बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैं आधा इंच बढ़ा लूँगी, यानी कि उससे डबल हम कपड़ा यहाँ पे एक्स्ट्रा कर लेंगे। हाँ, उसके बाद देखिए ये जो बीच की चौड़ाई है मैं सवा इंच रख रही हूँ। अगर आप एक इंच लेते हैं तो आप यहाँ पे ढाई इंच ही लीजिएगा। और अगर आप डेढ़ डेढ़ इंच की दूरी पे प्लेट बनाते हैं तो यहाँ पे आप साढ़े तीन इंच ले लीजिएगा। तो अब आप समझ गए होंगे। देखिए यहाँ से यहाँ तक ये मैंने लिया है थ्री इंच और उसके बाद देखिए ये सवा एक इंच और फिर से ऐसे थ्री इंच पे निशान लगाएंगे और उसके बाद फिर ऐसे सवा एक इंच पे निशान लगाऊंगी और फिर ये देखिए थ्री इंच पे और फिर ये सवा एक इंच पे, यानी कि बिल्कुल इसी प्रकार आपको पूरे में निशान लगा लेना है, या फिर ये आप अंदाज से भी बना सकते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पूरे में निशान लगा लिया है। अब देखिए हम फ्रिल बना लेंगे। तो फ्रिल बनाने से पहले देखिए इसे साइड से फोल्ड कर लेती हूँ। तो आप चाहें तो इसे फोल्ड करने के लिए अलग पट्टी का भी यूज कर सकते हैं। तो आज मैं देखिए इसी में से इसे फोल्ड करके दिखा रही हूँ। तो यहाँ से यहाँ तक यानी कि ऊपर से लगभग साढ़े चार इंच तक हम इसको फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये मैंने कट लगा लिया है और जहाँ तक ये मैंने कट लगाया है बिल्कुल वहीं तक ऐसे फोल्ड कर लूँगी। तो बिल्कुल ऐसे हाफ इंच कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल इस प्रकार फोल्ड करना है। ध्यान रहे ये जो pocket वाला पार्ट है वो इस सिलाई से ना दबे। तो एक साइड में मैंने फोल्ड कर लिया है, बिल्कुल उसी प्रकार देखिए इस साइड में भी फोल्ड कर लूँगी, बिल्कुल उतना ही लंबाई तक। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल इसी प्रकार हमने दोनों साइड में फोल्ड कर लिया कपड़े को। अब हम यहाँ पे फ्रिल तैयार कर लेंगे। तो बिल्कुल देखिए जो pocket वाला साइड है बिल्कुल उसी साइड से मैं फ्रिल बनाना स्टार्ट करूँगी। तो ये जो मैंने निशान लगाया है थ्री इंच पे, तो उसके बाद देखिए ये काफ़ी थोड़ा कम कपड़ा बच रहा है। तो यहाँ से अगर पकड़ते हुए मैं फ्रिल बनाऊँगी तो ये काफ़ी छोटा हो जाएगा पहला फ्रिल, तो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसीलिए हम देखिए जो दूसरा निशान लगाया है मैंने वहाँ से ऐसे पकड़ते हुए पहला प्लेट बनाऊँगी, यानी कि जो पहला प्लेट है थोड़ा बड़ा ही रखेंगे ताकि ये जो pocket है अच्छे से ढक जाए। देख रहे हैं बिल्कुल इस प्रकार pocket को ऐसे ढकते हुए यहाँ पे ऐसे रख देंगे तो बिल्कुल ये बाहर से पता भी नहीं चलेगा आपका pocket. तो देख सकते हैं बिल्कुल इसी प्रकार ऐसे रखते हुए यहाँ से मैं सिलाई स्टार्ट करूँगी। और फिर इस प्रकार जो थ्री इंच वाला निशान है वहीं से ऐसे पकड़ते हुए सवा इंच के निशान के पास ऐसे रख देंगे। देख रहे हैं फिर ये जो सवा इंच वाला निशान है वहीं पे ऐसे रखते जाना है आपको सारे प्लेट को। और देखिए यहाँ पे आने के बाद यानी कि आधा फ्रिल बनाने के बाद आप यहाँ पे नाप के देख सकते हैं कि आपकी फ्रिल जो है वो सही से बन रही है कि नहीं। तो देखिए यहाँ से ऐसे हाफ नापेंगे और एक कमर के हाफ के बराबर आना चाहिए। तो कमर मुझे छब्बीस इंच रखना है, तो देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक ये तेरह इंच आ गया है। अगर यहीं पे आपका कम ज़्यादा होता है तो फ्रिल की जो चौड़ाई है आप थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पूरे में फ्रिल बना लिया है। अब देखिए हमें कमर रखना है छब्बीस इंच, तो इस प्रकार हम नाप कर देख लेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक ऐसे देखिए नापेंगे तो ये मेरा साढ़े छब्बीस इंच आया, यानी कि लगभग हाफ इंच एक्स्ट्रा है। तो देखिए इतना से कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये Scott में लूपी लगाना है बेल्ट लगाने के लिए, तो आधा इंच या फिर एक इंच ये कम ज़्यादा होता है तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो बेल्ट से कवर हो जाता है। अब देखिए हम यहाँ पे आयरन कर लेंगे। अभी आयरन करने से ये अच्छे से बैठ जाता है पूरा फ्रिल। तो बिल्कुल इस प्रकार देखिए अच्छे से नीचे से भी अच्छे से ऐसे बैठाते हुए आपको इस पर आयरन कर लेना है। तो ये देख सकते हैं हमने पूरे में आयरन कर लिया है। अब देखिए हम यहाँ पे बेल्ट ज्वाइंट करेंगे। तो बेल्ट ज्वाइंट करने के लिए देखिए जो लूप्स के लिए मैंने कपड़ा कट किया है, पहले मैं इसको फोल्ड कर लेती हूँ। तो बिल्कुल देखिए ऐसे दोनों साइड से फोल्ड करेंगे और उसके बाद ऐसे बीच से फोल्ड करते हुए बिल्कुल ऐसे किनारे किनारे सिलाई कर लेंगे पूरे में। तो यहाँ पे दूसरी साइड से भी मैंने सिलाई कर लिया है और देखिए इसको अभी अलग रख लेंगे। और यहाँ पे देखिए ये जो Scott है इसके ऊपर फ्रिल के ऊपर ऐसे सिलाई लगाना है ताकि ये जो फ्रिल है अच्छे से बैठा रहे, यानी कि इधर उधर ना हो। तो इसके लिए ऐसे देखिए सिलाई से लगभग एक इंच नीचे तक बिल्कुल इस प्रकार सारे प्लेट के ऊपर मैं सिलाई कर लूँगी। तो देख सकते हैं बिल्कुल इस प्रकार यहाँ से हम सिलाई स्टार्ट करेंगे और उसके बाद ऐसे हम दूसरे फ्रिल पे जाएंगे और फिर यहाँ तक सिलेंगे और फिर से तीसरे फ्रिल पे जाएंगे, यानी कि बिल्कुल इसी प्रकार आपको पूरे में सिलाई कर लेना है। देखिए सिलाई करने के बाद इसका जो फ्रिल है बहुत ही अच्छे से ये सेट हो गया है, ये देख सकते हैं। अब देखिए हम बेल्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पे ये जो मैंने निशान लगाया है ये देख सकते हैं। तो इस साइड में मैंने हाफ इंच लिया था सिलाई के लिए, तो यहाँ पे हाफ इंच पकड़ते हुए ऐसे सिलाई कर लूँगी बेल्ट के एक साइड में। और उसके बाद देखिए हम पूरा ऐसे फिर से नाप लेंगे, क्योंकि जो बेल्ट की जो घेर है यहाँ पे थोड़ा सा मेरा बढ़ गया है, तो उसके लिए यहाँ पे देखिए फिर से ऐसे रखते हुए नाप लेती हूँ। देख सकते हैं यहाँ से ये हाफ इंच जो बढ़ गया है यहाँ पे ऐसे निशान लगा लेंगे और बिल्कुल यहीं तक हम ऐसे सिलाई करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ से ऐसे हाफ इंच पकड़ते हुए जहाँ तक ये घेरा आया है बिल्कुल वहीं तक ऐसे सिलाई कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे पक्का कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से धागे को कट कर लेंगे।
कट कर लिया मैंने, अब इसे सीधा कर लेंगे ऐसे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों साइड से मैंने बेल्ट को सीधा कर लिया है। और उसके बाद देखिए लुप्स का जो निशान है बेल्ट के लिए उसको ऐसे हम डार्क कर लेंगे। डार्क करने के देखिए उसके बाद हम घेरे में ज्वाइंट करेंगे। तो ये घेरे का सीधा साइड है और ये देखिए उल्टा साइड है। तो बिल्कुल ऐसे देखिए उल्टे साइड की तरफ ही रखते हुए बेल्ट को ज्वाइंट करना है। और यहाँ पे देखिए ये जो मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया है डेढ़ दो इंच, इसको हम रखेंगे इस साइड में, यानी कि जिस साइड में pocket है बिल्कुल उसी साइड में इसको ऐसे रखना है। और जो बराबर वाला साइड है उसको इस साइड में ऐसे रखते हुए देखिए यहीं से हम सिलाई करना स्टार्ट करेंगे। तो सिलाई करने से पहले हमें यहाँ पे लुप्स अटैच करना है। तो देखिए जो मैंने लुप्स के लिए निशान लगाया है बेल्ट में, वही निशान यहाँ पे Scott पे भी लगा देती हूँ। देख सकते हैं इस प्रकार लगा दिया है मैंने। अब ये जो लुप्स के लिए हमने फोल्ड किया है इसको देखिए ऐसे कट कर लेंगे। तो चार लुप्स कटिंग करना है। तो बिल्कुल इस प्रकार देख सकते हैं एक और फोल्ड करते हुए ऐसे कटिंग कर लूँगी। तो बिल्कुल इस प्रकार देख सकते हैं ये चार लुप्स हमने कटिंग कर लिया है। और इसकी जो लंबाई है देखिए यहाँ से यहाँ तक लगभग ये मैंने साढ़े चार इंच रखा है। हम देखिए इस लुप्स को ऐसे देखिए सीधे साइड में रखते हुए हम सिलाई करेंगे और बिल्कुल इस प्रकार चारों जो निशान है बिल्कुल चारों के ऊपर ऐसे रखते हुए सिलाई कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर की तरफ मैंने ज्वाइंट कर लिया है ऐसे। और उसके बाद लगभग हाफ इंच नीचे ऐसे लगभग उससे हाफ इंच नीचे एक और सिलाई करेंगे। देख सकते हैं बिल्कुल इसी प्रकार आपको चारों लूप्स को ज्वाइंट कर लेना है। मैंने यहाँ पे ज्वाइंट कर लिया है। अब देखिए हम यहाँ पे बेल्ट ज्वाइंट कर देंगे। तो बिल्कुल इस प्रकार देख सकते हैं फिर से ऐसे उल्टे साइड की तरफ से ही ज्वाइंट करना है। तो बिल्कुल ऐसे रखेंगे यहाँ पे। देखिए इस साइड से इसे बराबर ही पकड़ते हुए सिलाई करेंगे और यहाँ पे जैसे मैंने बताया था हाफ इंच पकड़ते हुए पूरे में सिलाई कर लूँगी। तो देख सकते हैं बिल्कुल इस प्रकार ऐसे सिलाई करने के बाद इसके ऊपर सीधे साइड से एक और सिलाई करेंगे। तो देखिए बेल्ट के ऊपर बिल्कुल यहाँ से एक और सिलाई करेंगे। तो जो बेल्ट में यहाँ पे हाफ इंच कपड़ा है देख सकते हैं एक्स्ट्रा, उसको इस प्रकार अंदर के साइड में फोल्ड करते हुए और मार्जिन को बिल्कुल इस पट्टी से ऐसे ढकते हुए यहाँ पे ऐसे किनारे किनारे सिलाई कर लेंगे।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसके ऊपर ही सिलाई कर लिया है। और देखिए सिलाई करने के बाद यहाँ पे बेल्ट के ऊपर के साइड में एक और सिलाई करेंगे। तो फिर से यहाँ से हम सिलाई करना स्टार्ट करेंगे ऐसे, और यहाँ ऊपर के साइड में भी बिल्कुल ऐसे किनारे किनारे सिलाई कर लेंगे। और ये जो लूप्स हैं, देखिए लूप्स को इस प्रकार ऊपर से ऐसे फोल्ड करेंगे हाफ इंच तक और यहाँ पे ऐसे सेट करते हुए सिलाई से इसको पक्का कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक लूप्स ही अटैच हो गया है। हम बिल्कुल उसी प्रकार देखिए दूसरे लूप्स को भी ऐसे हाफ इंच फोल्ड करेंगे और बिल्कुल इस प्रकार ऐसे सीधे में रखते हुए इसको भी पक्का कर लेंगे। यानी कि बिल्कुल इसी प्रकार बाकी दोनों लूप्स को भी हम सिलाई करते हुए अटैच कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल इस प्रकार हमने बेल्ट के ऊपर ये सिलाई कर लिया है। अब देखिए यहाँ साइड से घेरे को ज्वाइंट कर देंगे। तो बिल्कुल इस प्रकार ऐसे पकड़ते हुए देख सकते हैं ये जहाँ से आपने फोल्ड किया है बिल्कुल उसके हल्का सा ऊपर से इसे पकड़ते हुए पूरे में नीचे तक, skirt के पूरे नीचे तक सिलाई कर लेंगे। तो ऐसे सिलाई करने के बाद इसके ऊपर से एक और सिलाई कर लेंगे। तो देखिए इसका जो मार्जिन है pocket के दूसरे साइड में रखेंगे बिल्कुल इस प्रकार, और इसके ऊपर से एक और सिलाई कर लेंगे। देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ तक ये मैंने सिलाई कर लिया है। अब देखिए सिलाई करने के बाद नीचे से इसको फोल्ड कर लेंगे, यानी कि यहाँ पे आपने जितना फोल्ड करने के लिए लिया है उतना इसे आपको फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पे ये मैंने डेढ़ इंच लिया था, देख सकते हैं। तो डेढ़ इंच कपड़े को ऐसे हम अंदर के साइड में फोल्ड कर देंगे। तो देख सकते हैं पूरे skirt को मैंने फोल्ड कर लिया है। देखिए फोल्ड करने के बाद ये हुक हम यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे। इसमें अलग-अलग टाइप्स का भी मिलता है, आपको जैसा पसंद हो वैसा आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो बिल्कुल देखिए इसे पहले किनारे पे लगा लेंगे और उससे लगभग दो इंच अंदर एक और लगा लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने हुक को ही सुई की मदद से अटैच कर लिया है और बिल्कुल इस प्रकार यहाँ पे ये लग जाएगा। और इसका जो pocket है मैंने इसी साइड में बनाया है, ये देख सकते हैं। तो बाहर से ये पता भी नहीं चलेगा, बहुत ही फिनिशिंग के साथ देख सकते हैं हमने यहाँ पर pocket को तैयार कर लिया है और बिल्कुल इस प्रकार ये पूरा skirt हमारा तैयार हो गया है। तो अगर ये video आपको अच्छा लगा हो, थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा इस video को, और चैनल पर नए हैं तो इस प्रकार की और video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। Thank you.